Hello everyone, नमस्कार, UPSC Previous Year Papers 2017 की क्योस्टन अब डिसकस कर रहे हैं, यह पार्ट नमबर 4 है, जिसमें हम लोग डिसकस कर रहे हैं, UPSC Previous Year Papers 2017 की क्योस्टन के दोनों स्टेटमेंट को ध्यान से देखिए, इन ट्रोपिकल रिजन्स, जिका वायरस डिजीज इस ट्रांस्मिटेड बाइदा सेम मॉस्किटो धैट ट्रांस्मिट डेंग्यू, तो यह स्टेटमेंट बिलकुल सही है, जिका वायरस जो है, सेम कटेगरी के अंदर आता है, जि स्टेटमेंट भी सही है, अगर आप 2021-22 में एक्जाम दे रहे हैं, तो यह डिजीज वाला जो टोपिक बहुत इंपोर्टन है, हो सकता कि जीका के बारे में सवाल पूचे रिशन में, अभी हाली में केरला के अंदर जीका वायरस के कुछ केशी रिपोर्ट किये थे, इसके लावा, जीका वायरस के लावा, इबोला हो सकता है, या सर्स है, मर्स है, इवन कोविड-19 बी कंटिन्यूज में है, सवाल आपसे वायरस के लेकर, जितने भी वायरस लेटिड या जितने भी डीजीज एक टोपिक है, उसको कवर कर लेना, बहुत इंपोर्टन है, डीजीज लिंग खोल कर आप डाउनलोड कर लेना, इसके बाद second question जो है, वो 32 number, इसके बाद question number 32 है, 32 में यहाँ पर पूछा गया था, standard mark of bureau of Indian standard is mandatory for automotive tires and tubes, देखी, automated tires and tubes के लिए mandatory है कि Bureau of Indian standard को बोलोग status जो है, या उसका mark, stand mark जो हो हासिल करे, इसके बाद second statement बोल रही है, एग mark is a quality certification mark issued by the food and agriculture organization, इसमें अगर आप देखेंगे, इस पार्ट के अंदर, पहला पार्ट इसका बिल्कुल सही है, कि एक quality certification mark है, लेकिन यह जो है, food and agriculture organization द्वारा नहीं, यह इंडिया में रिलीज किया जाता है, तो Indian governments के द्वारा या Indian job 30 जो वो रिलीज करती है, लेकिन FAO इसका इससे कोई लेना देना नहीं है, तो इसमें केवल इतनी statement सही है, यह वाला पार्ट जो सही नहीं है, तो यह वाली हो जाए गलत, इसमें केवल एक answer होगा, बिल्कुल सही, इसके बाद बात की जारी है, what is are the advantages of implementing the national agriculture market scheme, इनाम भी बोलते हैं इसको, इसके क्या benefit है, 2021 में expect कर सकते हैं, question हो सकते हैं, बहुत सारे regions हैं, जिसकी वज़े से क्योंकि agriculture वो sector राद 2021 में, जिसने COVID-19 के contraction के बावजुद भी positively growth rate show करी है, तो इसमें बहुत सारे question हो सकते हैं, even unemployment के types को लेकर भी question हो सकते हैं, कि agriculture sector में किस तरह की unemployment बेरोज़गारी देखने हो मिलती, उस सवाल आप से पूछे जा सकते हैं, दो statement है, it is a pan India electronic trading portal for agriculture community, जब national एक word use क्या जार है, तो इसका मतलब ये pan India पे होगा, बड़े level पर आपको इस तरह का infrastructure या इस तरह की scheme जो implement होगी, तो पहला statement बिल्कुल सही है, और national agriculture market क्या है, आप देखेंगे कि राष्टी किर्शी मंडिय जो है, उसका क्या purpose होगा, it provides the farmer access to nationwide market with prices, commensurate with the quality of their produce, यानि उनकी quality के क्योडिंग उनको price में लगा, ये access कर पाएंगे, जब national agriculture market होगी, मंडी अगर system होगा और national level पर होगी, तो farmer को access होगी कि price क्या है, पूरी मंडी में, पूरी देश में, उसके basis पर वो अपने prices, अपनी जो product है, उनको लेकर जो है, उनको price में लगा है, ये दोनों इसके इस purpose थे, इस advantage और advantages के अंदर, बोथ A and C जो है, आप इसमें mention करेंगे, इसके बाद question number 34, इसमें mention किया गया, 34 number ये question है, question क्या है, with reference to the national intellectual property right policy, consider the following statement, it reiterates India's commitment to the doha development agenda and the trips agreement, बिल्कुल सही है, क्योंकि जो doha development है और trips agreement, दोनों के दोनों जो है, trade related intellectual property rights agreement, दोनों के दोनों जो है, वो intellectual property right policies के अंदर, consider की जाते हैं, दूसरा, यहाँ पर बात की जारे, department of industry policy promotion is a nodal agency for regulating intellectual property rights in India, ये statement भी सही है, दोनों के दोनों statement सही है, एक है, 2021 के अंदर भी ये news में रहा था, क्यों, आपको बता दू, COVID-19 के medicine को लेकर, या equipment को लेकर, government of India चाहते थी, कि western country जो है, WTO के अंदर, जो patent का एक right है, उसमें थोड़ा relaxation दी जाए, इस चीज़ को लेकर आपसे सवाल हो सकते हैं, even intellectual property right के में, आप देखेंगे patent है, copyright है, trade secret है, या geographical indication है, इस तरह की चीज़ें आपको देखने को मिलेगी, आपसे WTO के, TO के बारे में सवाल हो सकता है, WTO में, even agriculture से भी relate करके, पहले भी हुआ है, ember box, blue box, इस तरह की जो subsidies होती है, उसको लेकर भी सवाल हो सकता है, तो इनको लेकर आपको ready रहना पड़ेगा, 2021 में खासकर, answer दोनों सही है, 34 में कोई problem नहीं है, इसके बाद 35 number question है, इस सकते हैं, और इसमें provision, इस लोग के, किन animals को include किया गया है, ये mention करने है, तो इसमें जो तीनों दिये गए है, गडियाल, इंडियन वाइल, वाइल ऐस, वाइल बफेलो, तीनों के तीनों को आप हंट नहीं कर सकते हैं, उनका सिकार नहीं कर सकते हैं, क्यों, देखिए 1972 में इसको देख लेना, कि main main कौन से इसमें animals या birds include किये गए हैं, ताकि आपको पतार है कि ये important है, खास कर मैं अगर schedule 1 और 2 में से आप दोनों schedule नहीं देख पाते हैं, तो केवल schedule 1 जरूर पर लेना, important है, कहां कहां पर एक तरीके से, जो wildlife है, कहां पर हो situated है, किस areas के अंदर आपक तेनों सही हैं, इसके बाद बात की जा रही है, 36th number question, which of the following statement is are true of the fundamental duties of Indian citizen, यहां पर बात की जा रही है, a legislative process has been provided to enforce these duties, इनको तरीके से implementation करने के लिए कोई legislative process है, अगर आप article 36 से लेकर 51 को देखेंगे, DPS आता है, यानि डिरेक्टिव प्रिंसिपल और स्टेट पॉलिसी, इसक अगर आप fundamental duties को देखेंगे, 51A के अंदर mention है, इसलिए वो उसी का ही एक तरीके से आप देखेंगे, उसी से attach एक पार है, हलागि different पार्ट है, लेकिन उसी से link होगा, तो इसमें enforcement का provision नहीं है, fundamental duties को भी आप enforcement के थुरू implement नहीं कर सकते हैं, इसके लाबा, यहां पर इस statement करना और second बोल रहा है कि यह legal duties के correlative है, लेकिन लेगल duties का मतलब क्या होगा, आपको follow करना अपड़ेगा, otherwise आपके against your legal action होगे, लेकिन यहां पर fundamental duties में ऐसा नहीं है, हलागि कुछ laws के दवारा fundamental duties के अंदर concept mention है, उनको government implementation कर सकते हैं, लेकिन यह fundamental duties में जो mention किये हैं, वो legal duties के correlative नह आपने answer को करेंगे, ज़रूरी नहीं कि आपको question के बारे में पता होगे, इसके बारे में exactly information हो, statement को दो तिन बार धान से पढ़ना, question की possibility होगी कि आपका correct होगा, practice करें और practice आप test series के तुरू या previous year paper के तुरू continue करते रहिए, इसके बाद question number 37 दिया गया है, इसमें तीन personality उन founder रहे हैं इंडियन association के, तो ये बिल्कुल सही है, तो इसमें option number A ज़रू कट हो जाए, क्योंकि इसमें तीन include नहीं है, second आप देखेंगे, गजूलू लक्षमी नाराशु चेटी, इनका नाम थोड़ा GL चेटी बोल सकते हैं, ये क्या founder थे मदरास माजन सभा के, तो ये statement सही नहीं है, क्योंकि मदरास माजन सभा 1884 के आसपास जो एक तरीके से फॉंड करी गई थी, लेकिन इनकी death थी 1868 ये 64 के आसपास हो गई थी, तो ये इससे relate नहीं है, second नहीं आएगा, यानि third आएगा, लेकिन second नहीं आएगा, तो केवल इसमें option number B बचेगा, भले ही आपको इ इसके जो association है, जितने भी organization है, जितने भी institution है, चाहिए वो pre-congress हो या after congress हो, major major institution, उनके founder के बारे में जुरूर बता हो, क्यों organize की गई थी, कब जो found करी गई थी, ताकि matching में अगर कोई question आता है, तो इसको 101% tick किया जासके, इसके बाद, question number 38 है, और question number 38 मैं कहूंगा कि असान स सवाल है, क्यों, which one of the following objective is not embodied in the preamble of the constitution of India, भरत की पुरस्तावना में कौन सा objective जो उसके अंदर mention नहीं किया गया, चारो statement को देखना है, liberty of thought, economic liberty, liberty of expression, liberty of belief, देखिए यहाँ पर जो second option है, यह आपको थोड़ा different लेगेगा, क्योंकि बाकी options में सारे में सबसे पर liberty, liberty, liberty लिखा लेकिन इसमें economic word पहले लिखा गया है, तो economic जो liberty नहीं है, अगर आप preamble को statement को प्रपर पढ़ेंगे, तो liberty के अंदर नहीं आता, यह automatically cut हो जाएगा, यह इसका सही answer होगा, यह बाकी तीनों तो mention है, यह इसके अंदर liberty के अंदर count नहीं होता, तो इसमें answer भी आ जाएगा, व objectives के अंदर include नहीं कियेगे, इसके बाद question number 39 है, इसमें बोला जारा quality council of India के बारे में direct statement है, quality council of India जो set up करी गई थी, एक joint initiative है, industry और government of India यह भी विल्कुल सही है, जो इस तरह की question जो होंगे, उसमें कोई logic नहीं लेगेगा, आपको एक पता है, तब आप attempt कर पाओगे, नहीं पता है, तो नहीं कर पाओगे, इसके बाद second बोल रही है, chairman of quality council of India is appointed by the prime minister on the recommendation of the industry to the government, यह statement भी सही है, अगर joint initiative होता है, तो इसमें जो industry body है, वो एक तरीके से recommendation करती है, उसके बाद प्राइमिस्टर साब इसमें chairman को appoint करते है, तो दोनों की दोनों statement होगी, बिल्कुल सही, इस is the purpose of setting up of small finance bank in India, भारत के अंदर small finance bank को set करने का, या set up करने का क्या purpose था, तो तीन statement दीगी है, to supply credit to small business unit, to supply credit to small and marginal farmer, तो दोनों statement तो बिल्कुल सही होगी, first and second तो होगी होगी, और इसमें third check करना की होगी के नहीं होगी, अगर आप RBI में लिखेंगे ऐसे, small financial bank लिखेंगे, औ और उसमें जो third statement दीगी है, to encourage young entrepreneurs to set up business particularly in rule area, तो वहाँ पर entrepreneur word use नहीं किया गया, और यहाँ पर आप देखेंगे, अगर यह होता कि कोई small entrepreneurs को spot करना, उस तरह की चीजें होती, थोड़ा बहुत लोजिकली लगता कि सही हो सकता है, लेकिन यहाँ पर young entrepreneur एक word use किया गया, कि वो business सेट कर rural area के अंदर, आपको close लगेगा, लेकिन यह जो officially सही नहीं है, और 2017 में सवाल पुछने के पीछे मकसद यह था, कि 2016 में demonetization के बाद बहुत सारे financial institution को लेकर news में रहा था, RBA के एक important role रहा था, तो RBA के जो major discussion है, या major एक तरीके से जो इस तरह के purpose के बारे में, objectives के बा बारे में जुरूर आप उसको RBA से officially उसके objectives को पढ़ लीजेगा, objective पढ़ने से क्या होता कि question में objective पुछे जाते हैं, या mission के target पुछे जाते हैं, purpose पुछे जाते हैं, वो जुरूरी है ताकि question को 101% जो है correct के जासके, तो आज का यह छोटा सा वीडियो था, उमीद करेंगे आपको पसंद आएगा, और आने वाले ही जो question है, उसको continue हम लोग करते रहेंगे, thank you all, जहिन